पार्टी का। तो बसपा ने उस तरह से कोई राजनीतिक कार्यक्रम लिया नहीं 2022 के बाद।
चुनाव में ही नहीं लिया।
हाँ, चुनाव में तो खैर
चुनाव भी आरोप कह रहे थे कि चुनाव लड़ा ही नहीं।
नहीं, चुनाव के पहले खैर सतीश मिश्रा जी बहुत घूमे थे, बड़ी यात्राएं की थी उन्होंने, Mayawati जी ने भी कुछ जनसभाएं की थी, लेकिन एक आरोप लगा। उसके बाद से आमतौर पर हर पार्टी जो है कुछ ना कुछ राजनीतिक कार्यक्रम लेती है। तो bahujan samaj party जो उत्तर प्रदेश की एक बड़ी पार्टी रही है, Mayawati जी चार बार मुख्यमंत्री रही हैं और एक बार तो पूर्ण बहुमत की सरकार चला चुकी है bahujan samaj party अपने दम पर, तो उसके बाद उसका निष्क्रिय हो जाना निश्चित रूप से सवालों के घेरे में खड़ा करता रहा। यह अलग बात है कि Mayawati जी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए या अपने बयानों के जरिए कई मुद्दों पर, Twitter के जरिए कई मुद्दों पर अपना, अपनी राय रखती रही हैं, एक हस्तक्षेप उनका होता रहा है।
Twitter के ज़रिए।
लेकिन जो एक मास एक्शन या वैसे जो पार्टी को मजबूत करने के लिए किया जाता उसकी एक कमी थी। निकाय चुनाव जो है ये एक ऐसा अवसर है कि जब पार्टी को दोबारा से जो है कार्यकर्ताओं को और पार्टी के जनाधार को गोलबंद किया जा सकता है और खड़ा किया जा सकता है। और मुझे लगता है कि जो पिछली बार बैकफुट पे गई BSP विधानसभा चुनाव में बारह साढ़े बारह परसेंट तेरह परसेंट वोट पर आ गई, बीस परसेंट उसका हमेशा सॉलिड वोट होता था और सीटें एक, तो ऐसे में उसको जो है अब जरूरत इस बात की है कि दोबारा एक बार अपना अस्तित्व, क्योंकि लोग भूलने लगे थे, चर्चाओं में समाजवादी पार्टी और BJP की चर्चा होती थी, BSP की चर्चा बंद हो गई थी, आप देखिए।
हाँ।
तो इसलिए जो है BSP के लिए जरूरी है कि लोकसभा चुनाव से पहले एक बार एक राजनीतिक कवायद वो नगर निगम के चुनाव में, निकाय चुनाव में दिखाए और अपने टिकट पर हाथी के सिंबल पर चुनाव लड़ाए अपने कार्यकर्ताओं को, जिससे पार्टी और पार्टी का वोट बैंक जो है गैल्वनाइज हो और दोबारा से लोकसभा चुनाव के लिए उसके पक्ष में एक माहौल बने। ये एक बड़ा कारण है।
हम्म एक एक एक, एक सवाल और विनोद जी आपको लगता है इस बार जो स्थानीय चुनाव में नतीजे आएँगे उनसे कुछ आइडिया हो जाएगा कि यूपी में किसकी हवा चल रही है 24 से पहले?
देखिए, मैं बार बार आपसे कहता हूं कि स्थानीय चुनाव के नतीजे जो आएंगे उससे हम लोग बहस के लिए ठीक है, हम लोग एक कह सकते हैं हांडी का चावल हमने परख लिया, लेकिन लोकसभा चुनाव का के मुद्दे और वोटिंग पैटर्न बिल्कुल अलग होगा। स्थानीय चुनाव देखिए, मेयर का चुनाव सीधे होता है, वो एक बड़ा चुनाव होता है, लोकसभा की तरह होता है, पूरे शहर का जो है सत्रह मेयर चुने जाएंगे उसके बाद, तो वो डायरेक्ट चुनाव होता है।
ठीक है ठीक है।
कारपोरेटर तो बहुत लोकल स्तर पर चुने जाते हैं, उसमें कैंडिडेट नहीं नहीं, मेयर सीधे चुनता है यूपी में।
पर कॉर्पोरेटर्स ही तो मेयर चुनते हैं।
यूपी में कारपोरेटर मेयर नहीं चुनते, यूपी में तो सीधे मेयर डायरेक्ट जैसे एमपी का चुनाव होता है उस तरह चुना जाता है और पूरे पाँच साल का उसका कार्यकाल होता है।
अच्छा राइट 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 हाँ सॉरी
पहले चुना जाता था नब्बे से पहले कि कारपोरेटर चुना करते थे मेयर जो है, लेकिन वो व्यवस्था बदल गई है। तो ऐसे में जब जिन जो सिंबल से मेयर लड़ेगा, मान लीजिए लखनऊ है, कानपुर है, बनारस है, अलीगढ़ है, जहाँ बड़े बड़े शहर हैं, इलाहाबाद है या प्रयागराज, तो इनमें क्या नतीजे होंगे, क्या वोटिंग पैटर्न होगा, उससे एक अंदाज आप लगा सकते हैं कि शहरी क्षेत्रों में किस पार्टी का कितना जोर है, क्योंकि बड़ा चुनाव होगा वो।
हाँ ओके सुनील साजन bahujan samaj party अगर इस बार निकाय के चुनाव में अपने सिंबल पर उतरती है तो कुछ नेताओं के बयान में सुन रहा हूं कुछ कह रहे हैं कि देखिए BJP को मदद करने आ गई। भाई लड़ेंगे चुनाव तो पूरा हक है उनको लड़ने।